दोस्तों एनडीपीएस का मामला, एनडीपीएस मतलब कि नशीले पदार्थों को लेकर जो हमारे देश में प्रावधान है, जो एक्ट है 1985 का, उसके तहत जब भी कोई अरेस्टिंग होती है, अरेस्ट होने के बाद में बेल लेना सबसे बड़ा और सबसे ज़्यादा एक टिपिकल टास्क बन जाता है किसी भी वकील साहब के पास, क्योंकि अक्सर जो भी एक्यूज है, जो एक्यूज जेल में है, उसके परिजन, परिवार वाले, यार दोस्त चाहते हैं जल्द से जल्द वो बाहर निकले, बट वो क्वांटिटी पर क्वांटिटी पर फंस जाता है मामला। अगर कमर्शियल क्वांटिटी है तो बेल काफ़ी लेट हो पाती है, या स्मॉल क्वांटिटी है, इंटरमीडिएट क्वांटिटी है, इन क्वांटिटीज़ के बारे में कैसे बेल होगी, किस तरह से बेल फाइल करेंगे, क्या है एनडीपीएस एक्ट, ऐसे कई सारे सवाल हैं आपके दिल में जिन सभी का जवाब देने का आज कोशिश करेंगे अपने इस वीडियो में। ज्यादा कुछ जानने के लिए दोस्तों बने रहिए हमारे इस वीडियो के साथ। नमस्कार दोस्तों, स्वागत करता हूं आप सभी का अपने इस यूट्यूब चैनल पर जिसका नाम है फाइट फॉर ट्रू। मेरा नाम है वीरेंद्र वर्मा। जैसा आप सभी जानते हैं, हम लीगल अवेयरनेस की वीडियोस आपके लेकर आते हैं और आपको बनाते हैं कानूनी जानकार। दोस्तों ऐसे कई सारे मामले हैं, कई सारे मुद्दे हैं, कई सारे केसेस हैं जिनके अंदर अलग-अलग तरह से लोग जेल में हैं, बेल लेना चाहते हैं पर बेल उनकी नहीं हो पाती है, क्योंकि जो भी प्रावधान के अनुसार या फिर जिन भी आईपीसी के सेक्शंस के अनुसार उनको अरेस्ट किया गया है या जिस भी किसी एक्ट के अनुसार उनको अरेस्ट किया गया है वो गंभीर है, सीरियस है, जिसकी वजह से बेल देना आसान नहीं। उन्हीं में से एक आता है NDPS, narcotic drug and psychotropic substance, जो कि एक्ट आया था 1985 में। इसके तहत कोई भी नशीला पदार्थ किसी के पास से बरामद हुआ, तस्करी करता है, उसकी सेल परचेज करता है या सप्लाई करता है, ऐसे कई सारे मुद्दे अलग तरह से हो सकते हैं। उनको अगर अरेस्ट किया गया तो एनडीपीएस की धाराओं के तहत उसको बुक कर दिया जाता है, जेल भेज दिया जाता है, उसके बाद बेल की प्रक्रिया शुरू होती है। दोस्तों आप में से जो भी कोई आया है पहली बार हमारे इस चैनल पर, पहली बार देख रहा है हमारे इस वीडियो को, मैं रिक्वेस्ट करना चाहूंगा हमारे चैनल को अभी सब्सक्राइब कर दें, साथ में लगा बेल आइकन जरूर दबा दें ताकि इसी तरह की लीगल अवेयरनेस की वीडियोस आप तक पहुंच सके सबसे पहले और आप अपने आप को कानूनी जानकार बना सकें। और अच्छा लगे आज का वीडियो तो हमारी वीडियो को जरूर लाइक कर दें। दोस्तों एनडीपीएस का मामला, एनडीपीएस में सबसे बड़ा रोल प्ले करता है क्वांटिटी, मतलब कि स्मॉल क्वांटिटी है, इंटरमीडिएट क्वांटिटी है या कमर्शियल क्वांटिटी है। क्वांटिटीज क्या है, कैसे कैसे होती हैं, किस किस चीज में कितनी क्वांटिटी पर केस दर्ज होता है, उसके बारे में हमने पहले वीडियो बनाया हुआ है। आप उस वीडियो को देखेंगे काफी हद तक समझ पाएंगे कैसे बेल होगी, बेल किस तरह से मिलती है एनडीपीएस के मामलों में, उसके बारे में भी हमने बताया है, काफी सारी वीडियोस बनाई हैं, उन वीडियोस को आप देख सकते हैं। दोस्तों एनडीपीएस के मामले में स्मॉल क्वांटिटी अगर आपके पास से बरामद हुई है तो बेल आसानी से आपको मिल जाएगी, ज्यादा मशक्कत नहीं करनी होगी, मतलब थोड़ी क्वांटिटी में वो डिपेंड करता है वकील साहब क्या ग्राउंड बनाकर देते हैं। कमर्शियल क्वांटिटी में बेल लेना काफी टफ होता है किसी भी वकील साहब के लिए, क्योंकि कमर्शियल क्वांटिटी में देखा जाए तो खुद कोर्ट का भी नजरिया होता है कि कमर्शियल क्वांटिटी है मतलब वो इस चीज का खरीद फरोख्त करते हैं, इलीगल एक्ट में ये लोग काम करते हैं जो कि गलत है, जो कि हमारे समाज के लिए हानिकारक है। नशीले पदार्थ की चपेट में वैसे ही काफी लोग आए हैं, युवा वर्ग भी खुद इसकी चपेट में आ रहा है, इसी वजह से ही इसको बड़ा सीरियस ऑफेंस माना जाता है। बट डिपेंड करता है बरामदगी, बरामदगी मतलब सेक्शन 50।
सेक्शन 50 यहाँ पर काम करता है कि बरामदगी जब हुई, किस तरह से बरामदगी की गई आपके पास से। दोस्तों, ऐसा नहीं है कि एनडीपीएस के मामले में कमर्शियल क्वांटिटी मिली तो आपको Bail ही नहीं मिलेगी, ऐसा बिल्कुल नहीं होता। Bail आपको जरूर मिलेगी, बट हाँ, चार्जशीट लगने के बाद आपका ग्राउंड और सॉलिड हो जाता है। मतलब किस किस तरह से आपको अरेस्ट किया गया, क्या क्या प्रावधानों का इस्तेमाल हुआ, किनको फॉलो किया गया, किनको फॉलो नहीं किया गया, इन्हीं सब के ऊपर जिरह करते हैं आपके वकील साहब। ज़्यादातर Bail तो चार्जशीट लगते ही हो जाती हैं, बट फिर भी डिपेंड करता है, कई बार ऐसे मामलों में दो साल तीन साल तक लग जाते हैं जो लोग जेल में ही होते हैं, क्योंकि उस केस में काफ़ी कुछ एविडेंस होते हैं आईओ साहब के पास भी, और जो तफ्तीश की गई उसके अंदर भी काफ़ी कुछ एविडेंस मिल जाते हैं। पर दोस्तों, फिर भी अगर कोई भी आपका परिजन, दोस्त, परिवार का कोई भी व्यक्ति जेल में है तो Bail आप उसकी बिल्कुल फाइल कीजिए। आप इसका उम्मीद बिल्कुल मत कीजिए कि साल दो साल तक Bail नहीं होती है। Bail होती है, Bail लेना आपका राइट है, क्योंकि जैसे मैंने पहले भी आपको बताया है, Dalchand versus state of Rajasthan का एक मामला आया था जिसमें बोला गया कि basic rule is bail not jail. मतलब कि सिर्फ जेल में रखना ही बेसिक रूल नहीं है, Bail देना एक रूल है। आप उसको Bail दें ताकि उसका बाद में जब ट्रायल चले, ट्रायल चलने के बाद डिसाइड हो सके गुनहगार है या नहीं, एक्विटल होगा या कन्विक्टेड होगा, ये ट्रायल का विषय है। उससे पहले आप नहीं बोल सकते किसी को गुनाहगार, क्योंकि उसको ट्रायल, फेयर ट्रायल जो चलेगा उसका, वो कानूनी उसका अधिकार है किसी भी एक्यूज का, वो चाहे सरकारी वकील करे या प्राइवेट वकील करे, वो उस पर डिपेंड करता है। दोस्तों, कोई भी किसी भी तरह के सवाल हैं, डाउट्स हैं आपके दिल में, आप हमें कमेंट बॉक्स में जरूर बताएं ताकि हम आपके उन सवालों का जवाब दे सकें। और जो भी सवाल आपके दिल में है या आपका कोई भी दोस्त, परिजन, परिवार का कोई सदस्य अगर जेल में है तो ताकि आप जान सके कम से कम उनके केस में क्या चल रहा है। दोस्तों, उम्मीद करता हूं आज का हमारा वीडियो आपको अच्छा लगा होगा। अच्छा लगा हो आज का वीडियो, हमारा चैनल सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलें, साथ में लगा bell icon जरूर दबा दें ताकि इसी तरह की लीगल अवेयरनेस की वीडियोस आप तक पहुंच सके सबसे पहले और आप अपने आप को कानूनी जानकार बना सकें। बहुत बहुत शुक्रिया दोस्त, धन्यवाद हमारी वीडियो के साथ बने रहने के लिए।